जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत है Success World MCQ चैनल पर। तो चलिए आज आपका One Liner Static Gk का क्लास 21 चलेगा और आप सभी जानते हैं ये session Bihar police constable exam, Bihar police driver और बिहार दरोगा पीटी एग्जाम्स 2022 के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है। ये क्लास आपको डेली सुबह पाँच बजे मिलते हैं पाँच मिनट के लिए। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपसे एक भी इंपॉर्टेंट सेशन मिस ना हो। तो चलिए आज आपका प्रश्न संख्या छप्पन से चलेगा, यानी कि एक सौ छप्पन से चलेगा। तो प्रश्न है, भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड जिसको सेबी बोला जाता है की स्थापना कब हुई थी? इसका सही जवाब है उन्नीस सौ बिरानवे ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत वित्त आयोग का गठन किया जाता है? सही जवाब है अनुच्छेद दो सौ अस्सी। अनुच्छेद दो सौ अस्सी के अंतर्गत वित्त आयोग का गठन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिस्मोग्राफ किसे मापने के लिए काम में लाया जाता है? सही जवाब है भूकंप की तरंगों को। भूकंप की तरंगों को मापने के लिए सिस्मोग्राफ का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिएक्टर स्केल का प्रयोग किसके मापने के लिए किया जाता है? सही जवाब है भूकंप की तीव्रता। भूकंप की तीव्रता को मापने के लिए रिएक्टर स्केल का प्रयोग किया जाता है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता का पत्तन नगर बंदरगाह कौन सा है? पत्तन नगर को बंदरगाह बोला जाता है। तो सिंधु सभ्यता का बंदरगाह लोथल है जो कि गुजरात में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्याय दर्शन को किसने प्रचारित किया था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सही जवाब है गौतम ने। गौतम ने न्याय दर्शन को प्रचारित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ किसे कहा जाता है? सही जवाब है सामवेद को। सामवेद को भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ माना जाता है। अगर आपसे पूछे कि सबसे पुराना वेद कौन सा है तो ऋग्वेद सबसे पुराना वेद है, और सबसे बाद का वेद कौन सा है तो अथर्ववेद जो है सबसे बाद का वेद है। राज्य विधानसभा का गठन संविधान के किस अनुच्छेद के तहत किया जाता है? तो अनुच्छेद एक सौ सत्तर हो जाएगा। अनुच्छेद एक सौ सत्तर के अंतर्गत राज्य विधानसभा का गठन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? सही जवाब है गंगा नदी। लंबाई पूछे तो पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर हो जाएगा। विश्व की सबसे लंबी नदी पूछे तो नील नदी विश्व की सबसे लंबी नदी है, और इसी पर बसा है कौन सा देश? मिस्र, जिसकी राजधानी काहिरा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलकनंदा के साथ वह नदी कौन सी है जिसके संगम पर रुद्रप्रयाग स्थित है? सही जवाब है मंदाकिनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस्लाम धर्म के संस्थापक पैगंबर मोहम्मद का जन्म किस वर्ष हुआ था? करेक्ट आंसर है पाँच सौ सत्तर ईस्वी में।
नेक्स्ट है, कार्य का मात्रक क्या होता है? तो कार्य का मात्रक होता है जूल होता है। विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है? एम्पियर होता है। विद्युत विभव का क्या होता है? वोल्ट होता है। प्रतिरोध का क्या होता है? ओम होता है। सभी को ध्यान में रखना है। रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है? न्यूटन का तीसरा नियम पर कार्य करता है रॉकेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बल का एसआई मात्रक क्या है? तो बल का एसआई मात्रक न्यूटन होता है और दाब का पूछे तो पास्कल होता है, दोनों को ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है, तरल अवस्था में पाई जाने वाली एकमात्र धातु कौन सी है? देखिए यहाँ पे धातु है तो इसका राइट आंसर पारा होना चाहिए, अगर अधातु होगा तो ब्रोमीन हो जाएगा। दोनों कंडीशन को याद रखना है। तरल अवस्था में पाई जाने वाली एकमात्र धातु पारा है। अगर आपसे पूछे कि तरल अवस्था में पाई जाने वाली एकमात्र अधातु कौन सी है तो ब्रोमीन हो जाएगा। थोड़ा सा टाइपिंग एरर है, पीडीएफ जब मिलेगा सुधार कर दिया जाएगा। नेक्स्ट है, उस्ताद जाकिर हुसैन को किस वाद्य यंत्र को बजाने में विशिष्टता प्राप्त है? सही जवाब है तबला को बजाने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइकल जैक्सन संबंधित थे? माइकल जैक्सन पॉप संगीत से संबंधित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्वीय तटीय मैदान का अन्य नाम क्या है? सही जवाब है कोरोमंडल तटीय मैदान। पूर्वी तटीय मैदान को कोरोमंडल तटीय मैदान भी बोला जाता है। नेक्स्ट है, भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश के साथ है? सही जवाब है बांग्लादेश के साथ। कितना है? तो चार हजार छियानवे किलोमीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैदराबाद का जुड़वा नगर किसे कहा जाता है? सही जवाब है सिकंदराबाद को। सिकंदराबाद को हैदराबाद का जुड़वा नगर कहा जाता है। आंध्र प्रदेश की नई राजधानी कहाँ है? अमरावती। अमरावती आंध्र प्रदेश की नई राजधानी है। वनस्पति शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? सही जवाब है थियोफ्रेस्टस को वनस्पति शास्त्र का जनक बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बेंजीन की खोज किसने की थी? सही जवाब है माइकल फैराडे। माइकल फैराडे ने बेंजीन की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नोबेल का तेल किस विस्फोटक को कहते हैं? तो याद रखना है टीएनजी यानी कि ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन को बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मार्ले मिंटो सुधार बिल किस वर्ष पारित किया गया था? यह प्रश्न आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो मार्ले मिंटो सुधार बिल को वर्ष 1909 ईस्वी में पारित किया गया था। भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा उत्पादन केंद्र कहाँ स्थित है? सही जवाब है तारापुर, महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहाड़ी काटकर एलोरा के विश्वविख्यात कैलाश मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सही जवाब है राष्ट्रकूटों ने। राष्ट्रकूटों ने पहाड़ी काटकर एलोरा के विश्वविख्यात कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ स्थित है? यह भी प्रश्न आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो शेरशाह सूरी का मकबरा सासाराम बिहार में स्थित है। नेक्स्ट है, शिवाजी का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था?
सही जवाब है रायगढ़ महाराष्ट्र में। रायगढ़ महाराष्ट्र में शिवाजी का राज्याभिषेक हुआ था। शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? सही जवाब है रायगढ़ में। रायगढ़ में शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी थी। तो आज के सेशन के लिए इतना ही। अगर आप लोगों को सेशन अच्छा लगा तो सभी लोग सेशन को लाइक करके सेशन को जरूर शेयर करेंगे।